तो दोस्तों सबसे पहले मैं Facebook को ओपन करता हूँ और Facebook के अंदर मैं अपने Facebook page आप लोगों को दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप लोग साइड पर देखते हैं मैंने Facebook को ओपन कर दिया। जैसे कि मैंने Facebook को ओपन कर दिया तो ये मेरा Facebook page है, यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं। Facebook page को ओपन करने के बाद यहाँ पर है सी डैशबोर्ड, मतलब आप लोगों ने Facebook प्रोफेशनल डैशबोर्ड को यहाँ पर ओपन करना है। तो मैंने Facebook प्रोफेशनल डैशबोर्ड को यहाँ पर ओपन कर दिया। जैसे कि आप लोग Facebook प्रोफेशनल डैशबोर्ड को ओपन करें तो यहाँ पर नीचे है मोनेटाइजेशन, आप लोगों ने सिंपली इस पर क्लिक करना है। तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग देखते हैं कि मेरे Facebook page में चार टूल अवेलेबल है, मतलब मेरा Facebook page चार प्लेटफॉर्म पर मोनेटाइज है। स्टार पर भी मोनेटाइज है, एड्स ऑन रील्स पर भी मोनेटाइज है, यहाँ पर बोनस भी शो करते हैं और मेरा Facebook page and stream ads पर भी मोनेटाइज है। लेकिन यहाँ पर नीचे है एंड स्ट्रीम एड्स, मैंने एंड स्ट्रीम एड्स पर क्लिक कर दिया। जैसे कि मैंने एंड स्ट्रीम एड्स पर क्लिक कर दिया तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं अर्निंग रिस्ट्रिक्टेड। अर्निंग रिस्ट्रिक्टेड का मकसद ये है कि मेरा ये Facebook page डीमोनेटाइज है, इसका मोनेटाइजेशन स्टॉप है। क्या वजह है कि मेरे Facebook page का मोनेटाइजेशन स्टॉप है? तो यहाँ पर है गो टू पॉलिसी इशू, तो मैंने गो टू पॉलिसी इशू पर क्लिक कर दिया। जैसे कि मैंने पॉलिसी इशू पर क्लिक कर दिया तो यहाँ पर आप लोग देखो रिस्ट्रिक्टेड मोनेटाइजेशन शो करते हैं, मतलब इस पेज का जो मोनेटाइजेशन है वो फिल वक्त स्टॉप है, वो डीमोनेटाइज है। इसका रीज़न क्या है, नीचे आप लोग देखते हैं, एक है Unoriginal content और दूसरा है limited originality of content. तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि अगर आपके Facebook page में Unoriginal content का मसला है तो आप लोगों ने इसको किस तरह सॉल्व करना है, या अगर आपके Facebook page में limited originality of content का मसला है तो इसका solution क्या है, आप लोगों ने किस तरह इन दोनों मसलों को ख़त्म करना है। अगर आपके Facebook page में सिर्फ Unoriginal content का मसला है तो आपने इसको किस तरह ख़त्म करना है ताकि आप लोग Facebook page को मोनेटाइज करवाएं और आप लोग Facebook से पैसे कमाएं। तो सबसे पहले हम इसके रीज़न के बारे में बात करते हैं कि किस वजह से आपके Facebook page में ये दो मसले आते हैं। आज की इस वीडियो के अंदर तो हम स्पेशली बात करते हैं Unoriginal content के बारे में, लेकिन इसके साथ साथ हम बात करते हैं लिमिटेड ओरिजिनलिटी के बारे में भी, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग मुझे मैसेज करते हैं कि हमारे Facebook page के अंदर limited originality of content का इशू है। वैसे तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो Unoriginal content का है, लेकिन दोनों के ऊपर आज हम बात करते हैं कि ये मसला किस वजह से आते हैं और इसको आप लोगों ने फिर किस तरह ख़त्म करना है। तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं मेरे Facebook page के अंदर दोनों मसले हैं। अगर आपके भी Facebook page में दोनों मसले हैं तो आप लोग इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखें ताकि आपके Facebook page से आप इस मसले को ख़त्म करें। सबसे पहले हम बात करते हैं Unoriginal content का। अगर आपके Facebook page में Unoriginal content का मसला है तो ये किस वजह से आई है, ये तो आप सबको पता है कि आपके Facebook page में जब आप लोग ऐसे शॉर्ट रील्स को अपलोड करें या ऐसे लॉन्ग वीडियोस को आप लोग अपलोड करें जिसके अंदर आप लोगों ने किसी दूसरे लोगों का म्यूज़िक यूज़ किया है या आप लोगों ने ऐसे वीडियोस को अपलोड किया है जो कि आपका ओरिजिनल वीडियो नहीं है, आपने Facebook से डाउनलोड किया है और वापस आपने Facebook के अंदर इसको अपलोड किया है, तो आपके Facebook page के अंदर इसी दौरान Unoriginal content का मसला आता है। और अक्सर लोग ऐसे भी हैं जिसके Facebook page के अंदर 100% ओरिजिनल वीडियोस होती है, लेकिन फिर भी इसके पेज में Unoriginal content का मसला शो करते हैं।
अगर आपके Facebook page के अंदर 100% ओरिजिनल वीडियोज़ हैं और आपके Facebook page के अंदर Unoriginal content का मसला है तो आप लोगों ने इसको किस तरह सॉल्व करना है, इसका सोल्यूशन तो मैं आप लोगों को डायरेक्ट बताऊंगा कि आप लोगों ने इस मसले को किस तरह सॉल्व करना है। जब आपके Facebook page के अंदर 100% ओरिजिनल वीडियोस है तो इसके लिए आप लोगों ने Rights Manager के लिए अप्लाई करना है Facebook से। जब आपको Rights Manager मिल जाए तो आपके Facebook page से ये मसला ख़त्म होते हैं। अगर आपको पता नहीं है कि आपने Rights Manager के लिए अप्लाई किस तरह करना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक वीडियो का लिंक भेजा है कि आप लोगों ने किस तरह Rights Manager के लिए अप्लाई करना है, तो आपने वही वीडियो को देखना है और आपने Rights Manager के लिए अप्लाई करना है तो आपके Facebook page से ये मसला डायरेक्ट खत्म होते हैं अगर आपका वीडियोस ओरिजिनल है 100%। अब बात करते हैं कि अगर आपका वीडियोस ओरिजिनल नहीं है, आपने दूसरे लोगों के कंटेंट को यूज़ किया है और आपके Facebook page में Unoriginal content का मसला है, तो आपने इसको फिर किस तरह ख़त्म करना है। तो इसको ख़त्म करने के लिए आप लोगों ने वही कंटेंट को डिलीट करना है और इसके बाद आप लोगों ने अपने Facebook page से ओल्ड गेमिंग वीडियो का लाइव स्ट्रीमिंग करना है या आप लोगों ने अपने फेस की लाइव स्ट्रीमिंग करना है। आपने डायरेक्ट लाइव स्ट्रीमिंग करना है अपने फेस की या आप लोगों ने ओल्ड गेमिंग वीडियोस का लाइव स्ट्रीमिंग करना है। यूट्यूब के अंदर पबजी गेम वीडियोस मौजूद है या फ्री फायर गेम्स वीडियो मौजूद है, 5 साल पहले लोगों ने अपलोड किया है या 6-8 साल पहले लोगों ने अपलोड किया है, तो आप लोगों ने वही वीडियो को किसी भी एप्लीकेशन के जरिए अपने Facebook page से लाइव करना है। यही सोल्यूशन है। आप लोग 5-6 दिन लाइव करें तो आपके Facebook page से ये मसला इंशाल्लाह 100% ख़त्म हो जाएगा। दूसरा भी हम बात करते हैं limited originality of content का। अगर आपके Facebook page में limited originality of content का इशू है तो ये क्यों आते हैं और आपने इसको किस तरह ख़त्म करना है। तो limited originality of content का मसला अक्सर तब आते हैं जब आप लोग अपने Facebook page के एडमिन आईडी से शेयरिंग करें। आप लोग एडमिन आईडी से वीडियो के ऊपर कमेंट्स करें, लाइक्स करें। कमेंट्स तो आप लोग कर सकते हैं क्योंकि अक्सर लोग जो है ना कमेंट में रिप्लाई देते हैं तो ये कोई मसला नहीं है, लेकिन अक्सर लोग एडमिन आईडी से शेयरिंग करते हैं, ग्रुप्स में शेयरिंग करते हैं और अनलिमिटेड शेयरिंग करते हैं, तो इसी वजह से आपके Facebook page के अंदर limited originality of content का मसला आते हैं। या जब आप लोग लॉन्ग वीडियोस को अपलोड करेंगे जो कि आपका ओरिजिनल वीडियोस नहीं है, तो उसी वजह से 100% आपके Facebook page के अंदर limited originality of content का मसला आते हैं। तो इसका भी यही सोल्यूशन है कि आप लोगों ने सारे कंटेंट को डिलीट करना है। अगर आपके Facebook page के अंदर limited originality of content के साथ साथ रेड कलर का restricted monetization है तो फिर आप लोगों ने कंटेंट को डिलीट करना है, फिर आपने वेट करना है जब आपके Facebook page का मोनेटाइजेशन येलो कलर का हो जाए। येलो कलर और रेड कलर आपने कहाँ पर चेक करना है, तो इसके लिए आप लोगों ने क्रोम ब्राउज़र के अंदर Facebook क्रिएटर स्टूडियो को ओपन करना है। वहाँ पर आप लोगों ने Facebook क्रिएटर स्टूडियो के अंदर पॉलिसी इशू को चेक करना है। अगर आपके Facebook page के अंदर पॉलिसी इशू में restricted monetization रेड कलर का शो करते हैं तो आप लोगों ने कंटेंट को डिलीट करना है, फिर आपने वेट करना है जब आपके Facebook page के अंदर ये येलो हो जाए तो फिर आप लोगों ने लाइव स्ट्रीमिंग करना है, गेमिंग की लाइव स्ट्रीमिंग करना है या आप लोगों ने अपने फेस की लाइव स्ट्रीमिंग करना है, तो आपके Facebook page से ये मसले खुद ब खुद ख़त्म होते हैं। 5 दिन या 10 दिन आप लोग लाइव स्ट्रीमिंग करें तो इंशाल्लाह आपका सारे मसले ख़त्म होते हैं। तो दोस्तों अगर फिर भी आप लोगों के जहन में कोई क्वेश्चन है तो आप लोग इस वीडियो पर कमेंट्स करें या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Instagram का लिंक है, मेरा Facebook का लिंक है, आप लोग मेरे साथ Instagram पर कंटेक्ट करें, Facebook पर कंटेक्ट करें, इंशाल्लाह मैं आप लोगों को बिल्कुल फ्री में गाइड करता हूँ। तो मेरा उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई। अगर पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आप लोगों को हमारे आने वाली इस तरह से वीडियो सबसे पहले मिलेंगे। शुक्रिया, थैंक्स फॉर वॉचिंग।